नमस्कार दोस्तों, आपने रोगाली दोहर के बारे में तो सुना ही होगा, रोगाली तो हर असम में तीन बार बनाया जाता है, ये हैं जन्वरी, अप्रेर और अक्टूबर, इन तीन महीनों में रोगाली तो हर असम में बनाया जाता है, रोगाली फीवू के नित्ते को भी आ करता है कहते हैं रोगाली तुहार जिस दिप भी किया जाता है लोग गीत भी गाया जाता है और सम इस वीडियो के दुरान के रोगाली तुहार किस प्रकार मनाया जाता है और हैं souvent यह किसी भी चाहती या किसी 똑같 रंग रूप से कोई बेध़ां नहीं करता ये तोहार सभी मिलकर बनाती है रोगाली शब्द हमें दिवाशा पाजा से मिला है जिसका अर्थ है किर्शी करने बाला और यह उसी के लिए ही ज़रूरी मने जाती है कहते हैं कि ये देवशाही ने पहली किर्शी के लिए प्रात्ना करने के लिए ये पूजा आर्पित की थी इसलिए जनवरी के इमा में ये तोहार बनाया जाता है और किर्शी के रूप में मनाया जाता है विए का पहला नाम वीशू था वीशू का मतलब होता है पूजना और शू का मतलब होता है प्टिक्री पर समरे थी कहते हैं वहां के रहने वाले लोगों ने इसका धीरे धीरे नाम यूज़ करते हुए विशु से वीहू कर दिया और इसी नाम को आज तक परचरीत किया गया है। नाम आज कर परचरीत है और वीहू विशु से ही मिलकर बना है। वीहू का तो हर कई परपराव से मिलकर बना है कहते हैं कि वीहू जब बनाया जाता है तो सभी लोग उसमें आकत मिलकर हूँ धूधाम से बनाते हैं कि यदि आप अपरेल में ये तोहार शुरू किया जाता है तो एक महीने तक रहता है और इसे नबश के तरह ही मनाया जाता है जिवो के तोहार पे लोग रंग बिरंगे कपड़े पहनते हैं और नए बेंजन भी बनते हैं लोग अपने पडोसियों को सबचिंतक देते हैं और उन्हें मिठाई भी बाड़ते हैं कहते हैं कि इस दिन सबसे महत्रपूर मिठाई होती है पिठा जो कि इस तोहार पर ही बनाया जाता है ये खास मिठाई का पेंजर माना जाता है बिहु का तोहार बड़ी धूंधाम से बना जाता है, इस दिन लड़के और लड़किया गमोसा और धोती पहन कर ही डांस करते हैं, कहते हैं कि रंग बिरंगे टोपया भी पहनते हैं और धोल पर डांस करते हैं, नित्य पूरे दिन चलता है और सभी लोग बिभाईत हो या जड़की हो धोती और गमोसा पैंकर और रंगी इंटोपियान लगाकर ही निते करते हैं। विहू में निते बहुत ज़्यादा परच्छीत कहा जाता है। वहां पर सभी एविवाइत हो या विवाइत हो। सभी लोग मिलकर निते करते हैं। और उसमें बच्चे हो बूडे हो सभी शामिल होते हैं। इस तोहर को बड़े धूनदाम से बन दे जाता है। तो जाना आपने कि विहू का तोहर कितना ही मज़दार है और कितना रंगीन है। इस तोहर को साल में तीन बार मना जाता है। मेरी वीडियो को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना ना हुले